नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 25 अगस्त 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, ऋतु वर्षा का है, श्रावण महीना है, कृष्ण पक्ष के तेरहवीं तिथि है, नक्षत्र पुष्य है, योग वरिया है, दिन का जो करण है वह वनी है और जो रात का करण है वह विष्टि है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट से लेकर दस बजकर बावन मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चार मिनट से लेकर बारह बजकर बावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर चार मिनट से लेकर तीन बजकर उनतालीस मिनट तक और यमगंड काल प्रातः छह बजकर छह मिनट से लेकर सात बजकर इकतालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कर्क राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शुक्र के साथ युति योग करने जा रहा है। उसी प्रकार गुरु के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आज का जो दिन है जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से बीतने वाला है। काफ़ी अच्छा दिन है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है।
बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। आज का जो दिन है बिजी डे साबित हो सकता है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, आज के दिन आप जो भी काम करोगे उसके लाभ भी आपको मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी मुलाकात हो सकती है, कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से जो बातें हैं वो हो सकती है। हालांकि दिन आपके लिए बिजी डे साबित होगा, लेकिन काम आपके पूरे से होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ भी आप आज आज के दिन आपको मिल सकते हैं। आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार आपके जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छी खबर आज आपको मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है आपके लिए लकी डे भी साबित हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। कुछ अच्छे अनुभव, कुछ अच्छे इंट्यूशंस आज के दिन आपको आ सकते हैं। आज आपका जो एनर्जी लेवल होगा वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। हालांकि आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है, कमिटमेंट, प्रॉमिसेस अगर किसी को करनी है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में अगर कोई काम करना है, उसी प्रकार किसी भी प्रकार के काम जो कि नहीं हो रहे आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। आज का जो दिन है बिजी डे साबित हो सकता है, लेकिन काम आपके पूरे होते हुए नजर आएंगे। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। जो भी लाभ अभी तक आपको नहीं मिल रहे, जिसके बारे में प्रॉब्लम हो रही है, वो भी लाभ आज के दिन आपको मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी जो हारमोनी है, आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है, वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। आपके काम की वाहवाह हो सकती है, सराहना हो सकती है। उसी प्रकार कार्य क्षेत्र के जो सहकर्मी होंगे उनसे भी आ, आज आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आप जो भी काम करोगे उसमें आपको सफलता मिलेगी, भाग्य का साथ भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ हो सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जो कि आपके फ्यूचर से रिलेट करने वाले हैं आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार ऑफिस पॉलिटिक्स जैसी बातों से भी थोड़ा बचना होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, उनके साथ आज आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात, स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमने फिरने की संभावना भी आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा, लेकिन जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार का काम है तो आप वह काम आज आप हाथ में ले सकते हो और वो काफ़ी ईजीली पूरे होता हुआ नजर आएगा। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी बहुत ही अच्छी बन रही है। अगर आप जॉब ले सकते तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी आज के दिन आपको मिल सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, लकी डे भी आप इसे कह सकते हो। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो कोई अच्छे लाभ मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप हैं है या फिर नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आज आपका जो करेज है, आपका जो कॉन्फिडेंस है, आपकी जो एनर्जी लेवल है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। कुल मिलाकर कोई भी काम आप हाथ में लेते हो तो वो पूरे होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 25 अगस्त 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।